पीम किसा नियोजना की तहट किसानों को वार्शी गादर पर 6,000 रुपी की राशी वित्रन की जाती है लेकिन किसानों को अधिक लाब दिलाने के लिए किंदर सरकार ने किसानों को दस्वी किस्त के रूप में 4,000 रुपी की राशी प्रदान कर सकती है जानकारी के अनुसार वश 2022 में विविन राजियों में विदान सभा का चुनाओ होने वाले है जिसके कारण केंदर सरकार द्वारा किसानों को ये राशी 2000 रूपे के बजाए 4000 रूपे के रूप में उनके बैंक खातों में ट्रांसफर करने जा रही है जिला बागवानी पदागतिकारी मतिलेश कालिंदी के अनुसार पूरी सिंबूल जिले में एक लाग से अधिक किसान है पीम किसान योजना के तहट किसानों को भेजी जाने वाली किस्तों के माध्यम से अब दुगुनी राशी किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफर की जा सकती है ये राशी दिसेंबर महा तक किसानों के बैंक खाते में चार हजार की रूप में तक भेजी जा सकती है किसानों की आय को दुगुना करने के लिए केंदर सरकार द्वारा इस योजना को शुरू किया गया था इसके कारण पंजाब उत्रपरदेश उत्राकान राज्यों समेथ अन्य राज्यों में विदान सभा चुनाओं से पहले किसानों को पी-म किसान योजना के तहत तौफा दिया जाएगा केंदर सरकार द्वारा किसानों की आये को दुगना करने के लिए विबिन परकार की कुर्शी योजनाए शुरू की गई है उन्ही योजनाओं में से एक महतोपुन योजना है पी-म किसान योजना जिसमें किसानों को आर्थिक सायता के तौर पर 6,000 रुपी की राशी प्रदान की जाती है लेकिन जल्दी ये राशी 6,000 रुपे के स्तान पर 12,000 रुपे भी बेजी जाएगी PM किसान योजना के तहट किसानों के बैंक अकाउंड में 10 वी किस्त के रूप में 15-25 दिसंबर के बीच 2,000 रुपे की राशी बेजी जाएगी जो घुपे किसानों के बैंक खाते में ये राशी ट्रांसवर की जाएगी जो किसान अप तक PM किसान योजना में तक कर रिजिस्टरे नहीं किया है वो अंडलाइन एवा उफलाइन के माध्याम से योजना में अपना रिजिस्टरेशन करा योजना से मिलने वाली डबल राशी का राप्त कर सकते हैं ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले तो चलिए दोस्तों मिलते हैं ऐसी ही नेक्श वीडियो के साथ